Hello friends, this is Varsha, welcome back to my channel. Eklavya शिक्षक भर्ती में आपका जो knowledge of ICT का पार्ट है उसमें hostelwarden में सिर्फ एक टॉपिक रह गया है साइबर सिक्योरिटी, तो उसको भी करा दिया जाएगा। आज का टॉपिक है इंटरनेट, ठीक है। तो इंटरनेट से रिलेटेड जितने भी टर्म हैं उन सभी के बारे में डिस्कस करेंगे। क्लास 16 है, बाकी जिस जिसने भी अभी तक पिछली क्लासेस नहीं देखी हैं उनको देखिए ज़रूर, ठीक है, क्योंकि क्लासेस देखने पर ही आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है वो डेवलप होती है कि किस तरह से क्वेश्चंस आएंगे और किस तरह से एग्जामिनर पूछ सकता है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि hostelwarden के अलावा भी जितनी भी एकलव्य शिक्षक भर्ती की पोस्ट है उनमें भी आपका ICT जो है वो पूछा जाएगा। एंड ICT एक ऐसा टॉपिक है जो अदर EXAMS में भी पूछा जाता है, तो इससे बेस्ट मटेरियल, इससे बेस्ट क्लासेस आपको कहीं नहीं मिलेंगी, आप चाहें तो देख सकते हैं। पहला ही टॉपिक है आपका व्हाट इज़ इंटरनेट। इंटरनेट क्या है आप सभी को पता होगा, क्योंकि आजकल सुबह उठने के बाद में शाम को सोने तक जो हम लोग जिस दुनिया में रहते हैं वो इंटरनेट ही है आजकल। इंटरनेट आपस में जुड़े कंप्यूटर, नेटवर्क, सर्वर, फ़ोन और स्मार्ट उपकरणों की एक वैश्विक प्रणाली है जो अन्य प्रकार की सेवाओं के साथ साथ सूचना और फाइलों को तेज़ी से आदान प्रदान को सक्षम करने के लिए ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, इसको याद रखिएगा, इसकी फुल फॉर्म भी पूछी जाती है कि टीसीपी की फुल फॉर्म क्या होती है। टीसीपी के मानकों का उपयोग करके एक दूसरे के साथ संचार करते हैं। इंटरनेट एक ऐसा आ, सिस्टम है जिसमें computer network, server, phone, smartphone, ये सारी चीज़ें जो हैं एक दूसरे से कनेक्ट रहती हैं। अगर आपको फाइल शेयर करनी है किसी दूसरे व्यक्ति को, अपने फ्रेंड को, तो आप क्या करेंगे, इंटरनेट के माध्यम से ही वो फाइल सेंड कर सकते हैं, पिक्चर सेंड कर सकते हैं, कम्युनिकेशन कर सकते हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सकते हैं, ठीक है। उन सभी के बारे में भी जानेंगे। इतना तो आप समझ गए कि इंटरनेट क्या है। इंटरनेट सूचना संसाधनों और सेवाओं की एक विस्तृत श्रृंखला है, ठीक है। सूचना संसाधन और सेवाओं की एक विस्तृत श्रृंखला है, जैसे कि इंटरलिंक्ड हाइपरटेक्स्ट दस्तावेज और वर्ल्ड वाइड वेब के एप्लीकेशंस। इंटरलिंक्ड मतलब जैसे कोई एक डब्ल्यू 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 लिखा हुआ है, अगर आपने इस पर क्लिक किया तो एक दूसरा पेज ओपन होकर आ जाता है, ठीक है। इंटरनेट भी ऐसा ही है, अगर आपने कोई चीज़ सर्च की तो उससे रिलेटेड कई सारे जो लिंक्ड डॉक्यूमेंट्स होते हैं, पेजेस होती हैं, इमेजेस होते हैं, वो ओपन होकर आ जाते हैं और जैसे ही आप उसके नेम पर क्लिक करते हैं एक दूसरा पेज ओपन होकर आ जाता है। तो इसको इंटरलिंक्ड हाइपर टेक्स्ट बोलते हैं, ठीक है। पहला आपका है अर्पानेट। तो दुनिया का पहला पूरी तरह से चालू packet switching computer network ARPANET था। इसकी फुल फॉर्म भी याद रखिएगा, जिसे 1969 में अमेरिकी रक्षा विभाग की एडवांस रिसर्च प्रोजेक्ट एजेंसी द्वारा विकसित किया गया था। ये केवल चार कंप्यूटरों से जुड़ा था, ठीक है। तो यही इतना नहीं पूछेंगे कि किसने डेवलप किया, कौन सी सन में डेवलप किया, ये पूछेंगे कि दुनिया का पहला जो इंटरनेट था, कंप्यूटर नेटवर्क था, उसका क्या नाम था। तो ये नेम याद रखिएगा, अर्पानेट। अर्पानेट ने 1983 में टीसीपी आईपी को अपनाया और नेटवर्क का नेटवर्क आधुनिक इंटरनेट बन गया।
ये दोनों ही पॉइंट याद रखिएगा कि पहला जो बना वो अर्पानेट बना और अर्पानेट बना है 1969 में। फिर इसने जब TCP/IP को अपना लिया 1983 में, तब जो आज आप कंप्यूटर पर इंटरनेट पर वर्क कर रहे हैं, जो इंटरनेट आज आपको दे, सामने देखने को मिल रहा है, वो TCP/IP की वजह से है, ठीक है। इंटरनेट के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट होता है वेब ब्राउज़र। वेब ब्राउज़र क्या होता है? ये एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है जिसका उपयोग वर्ल्ड वाइड वेब पर जानकारी तक पहुंचने के लिए किया जाता है। अगर आपको कोई भी चीज़ सर्च करनी है तो आप कहाँ पर करेंगे, कहाँ पर लिखकर उसको सर्च करते हैं? वेब ब्राउज़र में करते हैं, ठीक है। वेब भारी मात्रा में जानकारी का एक संग्रह है। वेब का मतलब क्या होता है? जो मकड़ियाँ एक जाल बनाती हैं ना, उसको वेब बोलते हैं। तो वेब ब्राउज़र मतलब जिसमें जानकारी, इंफॉर्मेशन का पूरा एक कलेक्शन रहता है। जब कोई उपयोगकर्ता कुछ जानकारी का अनुरोध करता है सर्च करने के लिए, तो वेब ब्राउज़र से डेटा प्राप्त करता है और फिर उपयोगकर्ता की स्क्रीन पर वेब पेज प्रदर्शित करता है। तो याद रखिएगा, सबसे पहले आप वेब ब्राउज़र में सर्चिंग करते हैं, उसके बाद आपके सामने वेब पेज पर इंफॉर्मेशन आती है। Okay, Mosaic national centre for super computing application NCSA द्वारा विकसित पहला वेब ब्राउज़र था। तो अगर ये क्वेश्चन आ जाता है कि पहला वेब ब्राउज़र कौन सा था, तो आपको याद रखना है मोज़ेक था। तो इसको किसने डेवलप किया? मोज़ेक को national centre for super computing application ने, ठीक है। तो इतना आप समझ गए। नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं कि इंटरनेट एक्सप्लोरर कौन-कौन, जो वेब ब्राउज़र हैं वो कौन-कौन से होते हैं। तो इंटरनेट एक्सप्लोरर है, Google Chrome, Opera, Mozilla Firefox, UC browser, Apple Safari web browser. ये कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स हैं जिनका यूज़ आप कंटिन्यूसली करते हैं, ठीक है। ये सबसे पहला था इंटरनेट एक्सप्लोरर मोज़ेक के बाद में, ठीक है। ये बहुत यूज़ होता था पहले, लेकिन अब कहाँ पर हम लोग ज़्यादा यूज़ करते हैं? गूगल क्रोम यूज़ करते हैं। ओपेरा भी एक टाइम पे बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता था, ठीक है। तो ये सारे जो हैं वेब ब्राउज़र के एग्जाम्पल्स हैं, इनको याद रखिएगा। क्वेश्चंस आ जाता है कि फोर ऑप्शन दे देंगे आपको कि इसमें से वेब ब्राउज़र कौन सा है, देन कौन सा नहीं है। ओके, अब बात करते हैं वर्ल्ड वाइड वेब। ये क्या होता है? वर्ल्ड वाइड वेब, जिसे डब्ल्यू थ्री के नाम से भी जाना जाता है, डब्ल्यू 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 इंटरनेट पर परस्पर जुड़ी हुई सेवाओं में से एक है। ये इंटरनेट पर सभी सूचनाओं, संसाधनों, चित्रों, ध्वनियों, मल्टीमीडिया का एक संग्रह है, ठीक है। जैसा कि हमने बोला था कि इंटरलिंक्ड होती हैं सारी वेबसाइट्स, फिर आप अगर इमेजेस पर क्लिक करेंगे तो इमेज ओपन होकर आ जाएगी, अगर वीडियो पर क्लिक करेंगे तो वीडियो ओपन होकर आ जाएगी, ठीक है। साउंड या सॉन्ग पर करेंगे तो वो सॉन्ग और साउंड जो है वो ओपन होकर आ जाएगी। तो इसमें मल्टीमीडिया का एक संग्रह हो जाता है पूरा, ठीक है, जिसे एच टी एम एल यानी कि हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज में स्वरूपित किया गया है और एच टी टी पी के माध्यम से एक्सेस किया गया है। तो इन दोनों की ही जो फुल फॉर्म है वो भी आपको पता होनी चाहिए। एच टी टी पी की फुल फॉर्म होती है hyper text transfer protocol. Okay, W W की शुरुआत कब हुई? 1989 में, जिसको सी ई आर एन यानी कि European centre for nuclear research में हुई थी, ठीक है। इंटरनेट पर स्थित किसी भी वेबसाइट के साथ एक पता जुड़ा होता है जो वेबसाइट के स्थान को दर्शाता है। प्रत्येक पृष्ठ के साथ एक पता जुड़ा होता है। इस पते को यू आर एल के नाम से जानते हैं, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। ओके, तो हर एक वेबसाइट, हर एक वेब का एक अपना एड्रेस होता है, ठीक है, उस एड्रेस को ही यू आर एल बोलते हैं। इसके बारे में हम और भी ज़्यादा अच्छे से डिस्कस करेंगे बाद में। देख लेते हैं यहाँ पर यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर क्या होता है। तो इंटरनेट पर प्रदर्शित होने वाले प्रत्येक वेब पेज के साथ में एक विशिष्ट एड्रेस जुड़ा होता है। इस पते को यू आर एल के नाम से जाना जाता है। यह हमें प्रदर्शित होने वाले वेब पेज का स्थान और अन्य संबंधित जानकारी बताता है। जैसे अगर आपने कोई पेज सेव किया, ठीक है, तो उस सेव का जो एड्रेस है वो पता चल जाएगा कि हाँ आपने कहाँ पर सेव किया, वर्षा डॉट डॉक्यूमेंट, तो वर्षा के फोल्डर में डॉक्यूमेंट का ऑप्शन है, उसमें आपने इस पेज को सेव कर लिया। तो इसी तरह क्या होता है, यही आपका एड्रेस होगा। जब आप उस पेज को ओपन करना चाहेंगे तो भी आप वर्षा फोल्डर में जाकर फिर उस जिस नेम से आपने सेव किया उस नेम पर क्लिक करके ओपन कर देंगे। यही एक चीज़ यू आर एल होती है। पृथ्वी पर कहीं भी रहने वाले व्यक्ति तक पत्र पहचान पहुंचाने के लिए एक डाक पते की आवश्यकता होती है। ब्राउज़र में इसे देखने के लिए वर्ल्ड वाइड वेब में एक वेब तत्व का एक अद्वितीय स्थान पता होता है जो एक वेबसाइट या एक वेब पेज हो सकता है। आवश्यक है वेब पेज तत्वों के इस अद्वितीय पते को यू आर एल के रूप में जाना जाता है। तो इतना पढ़ने के बाद भी आपकी समझ में नहीं आया होगा तो हम उसको एक्सप्लेन कर देते हैं कि ऑल ओवर वर्ल्ड में क्या होता है, हर किसी का अपना एक अलग एड्रेस होता है, ठीक है। अगर आपका और आपके पड़ोसी का एक सेम एड्रेस हो जाएगा तो आपको जो लेटर किसी ने भेजा है वो आपके पड़ोसी को पहुंच जाएगा। तो ऐसा ना हो, इसकी वजह से क्या होता है, गवर्नमेंट क्या करती है, हर घर को एक अलॉट, एक अलग नंबर अलॉट करती है, अलग एड्रेस अलॉट करती है, ठीक है। तो आपका लेटर सिर्फ आप तक ही आए। इसी तरह क्या होता है कि वेब पेज में भी काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन होती है, पूरा वर्ल्ड वाइड वेब जैसे कि नाम से ही आपको पता चल रहा है कि ऑल ओवर वर्ल्ड की इंफॉर्मेशन उसमें है। तो हर पेज की हर इंफॉर्मेशन की अपना एक अलग यू आर एल होता है, एक अलग यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर होता है, एड्रेस होता है वो, ठीक है। यू आर एल में चार मूल भाग होते हैं, सर्वर, प्रकार, host name, folder name, file name. इनमें से प्रत्येक का एक विशिष्ट कार्य है।
इसको अच्छे से समझ लेते हैं। जैसे कि इसको देख लीजिए, ये है यूआरएल। तो ये जो एचटीटीपी है ये सर्वर टाइप है कि हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। अब ये लिखा है in dot Rediff dot com, ये एक होस्ट नेम है, ठीक है। न्यूज़ डायरेक्टरी कि आप न्यूज़ देख रहे हैं। ये फाइल नेम है कि किस तरह की फाइल है, ठीक है। Some protocol with their uses, तो एच टी टी पी का जो यूज्ड है वो क्या है use, hyper text transfer protocol is used to transfer the hyper text. जो टेक्स्ट है उसको ट्रांसफ़र करने के लिए हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल का यूज़ होता है। एफ टी पी यानी कि file transfer protocol is use to transfer binary and text file over the internet. तो इंटरनेट के माध्यम से अगर आपको बाइनरी इंफॉर्मेशन भेजनी है तो वो किसके माध्यम से भेजेंगे, एफ टी पी के माध्यम से। फाइल मतलब लोकल फाइल, न्यूज़ मतलब news group, news article. Telnet क्या होता है, for remote login over a T C P I P connection, ठीक है, ये रिमोट लॉगिन के लिए होता है। अब टी सी पी आई पी ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से समझ लीजिएगा। एफ टी पी अच्छे से समझ लीजिए, हाइपरटेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, ये तीन टर्म्स जो हैं वो आपको अच्छे से पता होने चाहिए। Transmission, transmission control protocol, internet protocol consist of a set of two protocols. तो ये दोनों ही क्या होते हैं, दो प्रोटोकॉल्स को कंसिस्ट करते हैं, transfer control protocol and internet protocol. Transfer control protocol, the flow of data is a reliable service protocol. Every computer in a network has a unique IP address associated with it. IP def-, uh, indefinites identifies, sorry, a reach the target computer of the network. ठीक है कि आप किस कंप्यूटर पर वर्क कर रहे हैं, हर कंप्यूटर का, हर सिस्टम का, हर मोबाइल का अपना एक अलग आईपी एड्रेस होता है। तो इसको आइडेंटिफाई करने के लिए टीसीपी आईपी का यूज़ किया जाता है, ठीक है। यूडीपी क्या होता है, user datagram packet is used to transfer data between two computers. It is a unreliable protocol offering no guarantee for data delivery. ठीक है, तो ये रिलायबल नहीं होता है, कोई गारंटी नहीं होती कि जो आपका डेटा है वो डिलीवर हुआ भी है या नहीं हुआ है। दो कंप्यूटर के बीच में डेटा को ट्रांसफ़र करने के लिए इसका यूज़ होता है। तो ये सारे ही टर्म आप अच्छे से समझ गए होंगे। Next, some other important term in internet, web server. तो वेब ब्राउज़र को आप समझ गए कि अगर आपको कोई इंफॉर्मेशन वर्ल्ड वाइड वेब में सर्च करनी है तो आपको वेब ब्राउज़र में जाना होगा। फिर वेब सर्वर, एक वेब सर्वर को उपयोगकर्ता के लिए वेब पेजों को संग्रहित, संसाधित और वितरित करता है। उपयोगकर्ताओं को सर्वर के बीच में अंतर संचार हाइपरटेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल का उपयोग करके किया जाता है, ठीक है। वेब सर्वर क्या होता है कि जो इन्फॉर्मेशन है उसकी प्रोसेसिंग, डिलीवरी वगैरह, वेब पेजेस, ये सारी चीज़ें वेब सर्वर में स्टोर होती हैं। वेब पेज ये एच टी एम एल में लिखा गया एक दस्तावेज है। तो ये एक सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है कि वेब पेजेस को किस लैंग्वेज में लिखा जाता है, तो वो एच टी एम एल है, जिसे वेब ब्राउज़र का उपयोग करके इंटरनेट के माध्यम से एक्सेस किया जा सकता है, ठीक है। वेब पेजेस को कहाँ सर्च कर सकते हैं, इंटरनेट के माध्यम से वेब ब्राउज़र पर।
इसकी पहचान यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर द्वारा की जाती है। तो यही हम बता रहे थे कि जितने भी पेजेस हैं, जितने भी पेजेस वेब ब्राउज़र में आप सर्च करते हैं, उन सभी पेजेस का अपना एक अलग यूआरएल होता है। होम पेज क्या होता है? होम पेज वेबसाइट का डिफ़ॉल्ट पेज होता है। मतलब जो वेब पेज है उसका जो फर्स्ट पेज होगा वो होम पेज होता है। जैसे कि बुक हो गई, ठीक है, तो बुक का जो फर्स्ट पेज होगा वो क्या होगा? होम पेज होगा, जिसमें बुक का नाम लिखा होता है। Okay, hypertext markup language HTML का उपयोग इंटरनेट पर प्रदर्शित होने वाले वेब पेज बनाने के लिए किया जाता है। हाइपरटेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, इस प्रोटोकॉल का उपयोग वेब पर डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए किया जाता है। ये प्रोटोकॉल के TCP/IP सेट के शीर्ष पर चलता है। तो ये भी आपको याद रखना होगा कि जो हाइपरटेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल है यानी कि HTTP है वो किसके माध्यम से चलता है? TCP/IP के सेट के शीर्ष पर चलता है। ये सर्वर क्लाइंट मॉडल का उपयोग करता है। ओके, अब हम बात करते हैं ट्रांसमिट ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल या इंटरनेट प्रोटोकॉल की। तो ये संचार प्रोटोकॉल का एक सेट है जिसका उपयोग इंटरनेट तक पहुंचने के लिए किया जाता है। TCP/IP को 1978 में बॉब कोहन और विंट सेर्फ द्वारा विकसित किया गया था। ठीक है, तो नाम आप चाहें तो याद रख सकते हैं, नहीं भी चाहें तो कोई ज़रूरी नहीं है, पूछा नहीं जाता, बट ये है क्या, कैसे वर्क करता है, उसको याद रखिएगा। इंटरनेट होस्ट क्या होता है? तो इंटरनेट होस्ट एक कंप्यूटर या एप्लीकेशन है जिसका उपयोग इंटरनेट पर डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए किया जाता है। प्रत्येक होस्ट का एक अद्वितीय आईपी पता होता है जिसे होस्ट नाम कहा जाता है। ठीक है, कि किस जगह से कौन से कंप्यूटर से आपका जो डेटा है उसको ट्रांसफ़र किया जा रहा है, तो सभी का अपना आईपी एड्रेस अलग-अलग होता है। ठीक है, ईमेल क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक मेल, इंटरनेट पर संदेशों का प्रसारण। ईमेल में उपयोगकर्ता दस्तावेज, चित्र, वीडियो आदि संलग्न करके भेज सकते हैं। ओके, तो ईमेल तो आप सभी की आजकल ईमेल आईडी सभी की होती है, उसी के माध्यम से आपका जो मोबाइल है वो वर्क करता है। ठीक है, तो आप सभी को पता होगा ईमेल क्या होता है। तो ये दोनों ही इंपॉर्टेंट टर्म है, इनको भी देख लेते हैं। Carbon copy CC, blind carbon copy BCC। इसकी फुल फॉर्म भी पूछ लेते हैं कि सीसी मीन्स क्या होता है, बीसीसी मीन्स क्या होता है। ठीक है, तो सीसी मीन्स होता है कि इसका उपयोग एक या अधिक प्राप्तकर्ताओं के साथ ईमेल साझा करने के लिए किया जाता है। मुख्य प्राप्तकर्ता और अन्य प्राप्तकर्ता दोनों ही सभी मेल और पते देख सकते हैं। ठीक है, कि अगर आपने एक मेल को पांच लोगों को भेजा तो वो पांचों लोग देख सकते हैं कि ये मेल किसको किसको सेंड किया गया है और इस मेल में क्या लिखा है। ठीक है, वो पांचों व्यक्ति एक दूसरे को भी, एक दूसरे के जो एड्रेस हैं उनको भी देख सकते हैं कि ये किस किस ईमेल एड्रेस पर मेल सेंड किया गया है। ब्लाइंड कार्बन कॉपी क्या होता है? इसमें संदेश के प्राप्तकर्ता और जो अन्य प्राप्तकर्ता हैं उन व्यक्तियों को नहीं देख सकते जो सभी ईमेल प्राप्त करते हैं। तो इसमें क्या है, जो पांच व्यक्ति हैं वो एक दूसरे के एड्रेस को नहीं भेज देख सकते, उनको नहीं पता होता है कि यही ईमेल सेम वही ईमेल और सभी को भी भेजा गया है। तो ये ब्लाइंड कार्बन कॉपी है। I hope कि आप ये समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं।
डोमेन नेम्स देख लेते हैं। एक डोमेन नाम एक पते के रूप में कार्य करता है जिसका उपयोग वेबसाइट तक पहुंचने के लिए किया जाता है। इसे वेब सर्वर और ऑनलाइन संगठनों द्वारा सार्वभौमिक रूप से समझा जा सकता है। तो डोमेन नेम क्या होता है? एक एड्रेस की तरह होता है। ये वेबसाइट तक पहुंच के लिए किया जाता है। जैसे कि एजुकेशनल जो आपकी जितनी भी वेबसाइट है उनका जो डोमेन नेम होगा वो ई डी यू होगा, जिससे आप पता चल जाता है कि हाँ ये जो वेबसाइट है ये एजुकेशनल है। इंडिया की जितनी भी वेबसाइट होंगी उनके वेबसाइट में डॉट इन लगा होगा, मतलब ये इससे देखकर ही पता चल जाता है कि ये इंडिया की वेबसाइट है। ठीक है, इंटरनेट पर मौजूद सभी वेबसाइटों के नाम अलग होते हैं। एक वेबसाइट लॉन्च करने के लिए हमारे पास एक अद्वितीय डोमेन नेम होना चाहिए। ठीक है, कोई भी वेबसाइट लॉन्च करने के लिए आपके पास एक अलग डोमेन नाम भी होना चाहिए। वेबसाइटों के नाम में किसी भी तरह के टकराव से बचने के लिए डोमेन नेम नाम की अवधारणा को विकसित किया गया। तो देख लेते हैं जो इम्पोर्टेंट डोमेन नेम्स हैं वो कौन-कौन से हैं। डॉट सी ओ एम का यूज़ करते हैं वाणिज्यिक संगठन के लिए, डॉट नेट यानी कि नेटवर्क संगठन, डॉट ओ आर जी गैर लाभकारी संगठन जो ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, dot E D U educational organisation, dot G O V जो सरकारी एजेंसियां होती हैं उनकी ओर इशारा कर रहा है ये, डॉट इन मतलब भारत देश के नाम के लिए, डॉट एम आई एल तो सैन्य गतिविधियों के लिए, सैन्य जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके लिए, डॉट I N T मतलब अंतर्राष्ट्रीय संधियां जो होती हैं इंटरनेशनल उनके लिए होता है। ठीक है, तो इतना आप समझ गए होंगे, ये कुछ इंपॉर्टेंट हैं, आपसे पूछ लिया जाता है। डॉट ई डी यू तो बहुत ही पूछा जाता है, ये वाली, ये जितने हैं आपका ई डी यू हो गया, डॉट ओ आर जी हो गया, डॉट इन हो गया, ये तीन तो बहुत ही ज़्यादा पूछी जाती हैं, इनको याद रखिएगा। Connecting to the internet, internet को किस तरह से कनेक्ट करते हैं? तो किसी भी कंप्यूटर पर इंटरनेट सेवाओं को सक्रिय करने के लिए उसे इंटरनेट सेवा प्रदाता से इंटरनेट कनेक्शन की आवश्यकता होती है। अगर आपके पास इंटरनेट कनेक्शन नहीं है तो आप इंटरनेट का यूज़ नहीं कर सकते हैं। भारत में कई इंटरनेट सेवा प्रदाता हैं, जैसे कि बी एस एन एल है, एयरटेल है, रिलायंस है, जियो है। ठीक है, तो वे इंस्टॉलेशन और कनेक्शन के लिए थोड़ा सा जो शुल्क है वो ले लेती हैं और उसके बाद आपको इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करा देती हैं। तो कनेक्शन किस किस तरह के होते हैं उनको देख लेते हैं। डायल अप कनेक्शन, हम I S P internet service provider का नंबर डायल करके इंटरनेट से जुड़ सकते हैं। यह उपयोगी है यदि नेटवर्क या तो कंप्यूटर के छोटे समूह तक या एकल पीसी तक सीमित है। ठीक है, तो डायल अप कनेक्शन का यूज़ किस में किया जाता है? जो पर्सनल कंप्यूटर होते हैं, जो सिंगल एक आप अपना लैपटॉप या डेस्कटॉप यूज़ कर रहे हैं उसके लिए डायल अप कनेक्शन का यूज़ होता है। इसमें आप आईएसपी का नंबर डायल करके इंटरनेट से जुड़ सकते हैं। लीज्ड लाइनें, कनेक्शन के लिए विशेष रूप से एक समर्पित लाइन बिछाई जाती है। यह काफ़ी तेज़ गति प्रदान करती है लेकिन महंगा होता है। ठीक है, ये निर्बाध उच्च गति इंटरनेट कनेक्शन की आवश्यकता वाले संगठन के लिए उपयुक्त है। तो जिनको बहुत ज़्यादा हाई स्पीड चाहिए होती है एक बड़े ऑर्गेनाइजेशन में, वो इन इस तरह के जो कनेक्शन है उनको लेती हैं। लीज्ड लाइंस इनको कहते हैं, जिसमें काफ़ी ज़्यादा खर्चा होता है क्योंकि लाइंस बिछाते हैं, केबल का यूज़ होता है। ठीक है, ब्रॉडबैंड कनेक्शन, यह भी अच्छी स्पीड प्रदान करता है, जबकि लीज्ड लाइन के लिए एक अलग टेलीफोन लाइन की आवश्यकता होती है। ब्रॉडबैंड को मौजूदा टेलीफोन लाइन का उपयोग करके वितरित किया जा सकता है। ये घरेलू और छोटे व्यवसायों के लिए आदर्श हैं जिन्हें हाई स्पीड की इंटरनेट की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो ब्रॉडबैंड क्या होता है, लीज्ड लाइन से थोड़ा सा कम कॉस्टली होता है। ये जो आपकी टेलीफोन लाइंस होती हैं इन्हीं के माध्यम से वो आपको प्रोवाइड करा दिया जाता है। इंपॉर्टेंट है ये वाईफाई ब्रॉडबैंड, जो आजकल वायरलेस कनेक्शन भी उपलब्ध हैं, इसीलिए हमारे पास कंप्यूटर से जुड़ा एक वाईफाई कार्ड और एक वायरलेस मॉडम होना चाहिए। तो ये आप सभी जानते होंगे वाईफाई के बारे में। नेक्स्ट है आईएसडीएन। तो आईएसडीएन क्या होता है, इंटीग्रेटेड सर्विस डिजिटल नेटवर्क। उपयोगकर्ताओं को डिजिटल टेलीफोन लाइनों या मानक टेलीफोन तारों पर डेटा, आवाज़ और वीडियो सामग्री भेजने की अनुमति देता है। ट्रांसमिशन के दोनों सिरों को आईएसडीएन एडॉप्टर की स्थापना आवश्यक है। उपयोगकर्ता के साथ साथ इंटरनेट एक्सेस प्रदाता की ओर से भी, मतलब जिनको भी आप इंफॉर्मेशन या जो भी मैसेज भेज रहे हैं उनके पास भी आईएसडीएन का ही जो सर्विस है, इंटरनेट सर्विस है, वो होनी चाहिए और आपके पास भी सेम वही सर्विस होनी चाहिए। ओके, जब हम इंटरनेट से जुड़ते हैं तो हमें इसकी स्पीड पैरामीटर अवश्य पता होनी चाहिए। स्पीड पूछ लिया जाता है, ठीक है। इंटरनेट की गति प्रति यूनिट समय में स्थानांतरित बिट्स की संख्या में मापी जाती है। कैसे मापी जाती है? बिट्स की संख्या में। आमतौर पर इंटरनेट की स्पीड केबीपीएस किलोबिट प्रति सेकंड में मापी जाती है, और लेकिन आजकल कुछ संगठन एमबीपीएस में हाई स्पीड कनेक्शन उपलब्ध करा रहे हैं। आप अब तो जो है वो आपका एमबीपीएस से भी ज़्यादा हाई, ठीक है, जीबी का भी यूज़ होने लगा है कि four G B, three G B, five G B, ठीक है, तो इसका भी यूज़ होने लगा है। लेकिन आप इन दोनों को याद रखिएगा, के बी पी एस और एम बी पी एस को। कनेक्शन बनाने के लिए हमें एक उपकरण की आवश्यकता होती है जिसे मॉडेम कहा जाता है। यह उपकरण कंप्यूटर से डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में परिवर्तित करता है, जो टेलीफोन लाइन के माध्यम से यात्रा कर सकता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मॉडेम की फुल फॉर्म पूछते हैं तो मॉड्यूलेटर डिमॉड्यूलेटर, जो एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में और डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करते हैं, दोनों तरह से करते हैं, ठीक है। तो इंटरनेट तक पहुंचने के लिए राउटर नामक एक उपकरण को कंप्यूटर से जोड़ा जा सकता है। राउटर एक उपकरण है जिसका उपयोग दो अलग-अलग नेटवर्क को जोड़ने के लिए किया जाता है। राउटर के बारे में भी जो कंप्यूटर नेटवर्क की जो लास्ट क्लास हुई है पार्ट टू, उसमें बहुत अच्छे से डिटेल्ड बताया गया कि राउटर का यूज़ कैसे करते हैं, मॉडम का यूज़ कैसे करते हैं। तो उस क्लास को भी आप सभी देखिए ज़रूर। कंप्यूटर जो है ना, कंप्यूटर नेटवर्क है, वो एक दूसरे से कनेक्ट है। आप ऐसा नहीं कर सकते कि हम एक क्लास को देख लें, एक क्लास को नहीं देखें। काफ़ी सारी चीज़ें क्या होती हैं पिछली क्लासेस में डिस्कस हो जाती हैं, यहाँ पर सब थोड़ा सा ही उसके बारे में बता दिया जाता है, अच्छे से नहीं बताया जाता क्योंकि वो पिछली क्लासेस में हो चुका है। तो सारी ही क्लासेस को देखना ज़रूरी है। ओके, सर्विस ऑफ द इंटरनेट, कौन कौन सी सर्विस इंटरनेट प्रोवाइड कराता है? कम्युनिकेशन, आप यहाँ पर बैठे बैठे अपने अब्रॉड के फ्रेंड से बात कर सकते हैं। रिसर्च, अनुसंधान, रिसर्च में कंप्यूटर बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। एजुकेशन की फील्ड में आजकल जो आप पढ़ रहे हैं, जैसे ऑनलाइन पढ़ रहे हैं, मेरी क्लास ऑनलाइन देख रहे हैं, तो ये भी एजुकेशन के फील्ड में भी इंटरनेट का बहुत यूज़ होता है। वित्तीय लेन देन, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, वास्तविक समय, रियल टाइम अपडेट, मतलब आज सुबह क्या हुआ है इंडिया में उसकी जो रियल टाइम अपडेट्स हैं वो आपके फ़ोन में आपको पता चल जाती हैं, आप सर्च कर लेते हैं, ठीक है। सर्च फॉर इंफॉर्मेशन, कोई भी इंफॉर्मेशन आप ईजिली एक्सेस कर सकते हैं। ईमेल भेजने के लिए, टेली कॉन्फ्रेंसिंग के लिए, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, ई कॉमर्स, ठीक है, इन सभी के लिए आपको इंटरनेट की ज़रूरत होती है। नेक्स्ट है ई सर्विस। तो इंटरनेट द्वारा प्रदान की जाने वाली सेवाओं की एक विस्तृत श्रृंखला है, जैसे खोज इंजन, चैटिंग और ईमेल, जिन पर हम पहले चर्चा कर चुके हैं। अन्य है ई बैंकिंग, ई लर्निंग आदि। तो ई बैंकिंग का भी आजकल बहुत ही प्रचलन है कि आपको वॉलेट रखने की ज़रूरत नहीं है, आपको इतना बड़ा कैश लेकर जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप ई बैंकिंग के माध्यम से जो अपने ट्रांजैक्शंस हैं उनको कर सकते हैं, ई शॉपिंग कर सकते हैं। तो लगभग सभी जो राष्ट्रीयकृत बैंकों ने अपनी सेवाएं ऑनलाइन प्रदान करना शुरू कर दिया है। इसका मतलब है कि आप इंटरनेट के ज़रिए बैंक से लेन देन कर सकते हैं। किसी और को रुपए ट्रांसफ़र करने हैं तो आप अपने मोबाइल के थ्रू कर सकते हैं ई बैंकिंग के माध्यम से। ई बैंकिंग एक ऐसी सुविधा है जो आपको इंटरनेट कनेक्शन वाले लैपटॉप या कंप्यूटर से अपने बैंकिंग लेन देन ऑनलाइन करने की अनुमति देती है। इस उद्देश्य के लिए प्रत्येक उपयोगकर्ता को बैंक द्वारा एक अद्वितीय उपयोगकर्ता आईडी और पासवर्ड आवंटित किया जाता है, ठीक है। इसके बारे में आप सभी को पता भी होगा, जैसे फ़ोन पे हो गया आपका, गूगल पे हो गया, तो इसके माध्यम से भी आप अपने जो ट्रांजैक्शंस हैं उनको ईजिली कर सकते हैं, बिल पे कर सकते हैं, ओके। नेक्स्ट है ई लर्निंग। तो ई लर्निंग इंटरनेट की मदद से लोगों को ऑनलाइन शिक्षित करने से संबंधित है। इस क्षेत्र में विकास के कारण आभासी कक्षाओं और ऑनलाइन सत्रों का निर्माण हुआ। एक शिक्षक विभिन्न भौगोलिक स्थानों पर बैठकर एक ही समय में कई छात्रों को पढ़ा सकता है। जैसे कि आप जो क्लास हमारी देख रहे हैं वो ऑल ओवर इंडिया के बच्चे देख लेते हैं, ठीक है। ये नहीं कि हाँ भाई यूपी के ही बच्चे देखेंगे या फिर जो मेरे घर के आसपास रह रहे हैं वही देखेंगे, ऐसा नहीं होता है। तो इसकी जो पहुंच है वो all over India, all over world तक है। जो भी इसको देखना चाहे इस टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस वो ईजिली एक्सेस करके देख सकता है, ओके। वीडियो व्याख्यान, व्याख्यान यानी वीडियो लेक्चर, तो शिक्षक या प्रशिक्षक कक्षा ले सकते हैं जबकि छात्र इन्हें देख और सुन सकते हैं। ऐसी कक्षा के लिए प्रत्येक टर्मिनल पर एक वेब कैमरा की आवश्यकता होती है, ठीक है। वेब कैमरा से क्या होता है कि वही टीचर जो है उसको भी आप देख सकते हैं कि वो किस तरह से पढ़ा रहा है।
नेक्स्ट है, नेक्स्ट है आपका टेक्सचुअल लेक्चर। शिक्षक अपने व्याख्यान को पाठ के रूप में विस्तृत करके और छात्रों को पाठ्य प्रतिक्रिया प्रदान करके एक कक्षा ले सकता है। छात्र अपने प्रश्न ऑनलाइन पोस्ट कर सकते हैं और तुरंत प्रतिक्रिया प्राप्त कर सकते हैं। तो आप लोग जो जिस तरह की क्लासेस हम ले रहे हैं वो टेक्सचुअल लेक्चर्स हैं, आपको पूरा टेक्स्ट में मटेरियल प्रोवाइड कराया जाता है, उसको समझाया जाता है, ठीक है। तो इसको भी आप अच्छे से समझ गए होंगे। नेक्स्ट है आपका ई शॉपिंग, इलेक्ट्रॉनिक शॉपिंग। ये उन व्यापारियों से सामान और सेवाएं खरीदने की प्रक्रिया है जो इंटरनेट देखते हैं। कुछ e shopping website Flipkart, Amazon, Jabong आदि हैं, ठीक है। आपको कोई भी प्रोडक्ट अच्छा लगा आप इनके माध्यम से एक्सेस कर सकते हैं, मंगा सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं कि वो आपके घर के आसपास ही प्रोडक्ट मिल रहा हो, ऑल ओवर इंडिया में कहीं से भी कोई भी प्रोडक्ट आप इजीली मंगा सकते हैं, ठीक है। ई आरक्षण यानी कि ई रिजर्वेशन, आपको कहीं घूमने जाना है तो आप रिजर्वेशन ईजिली करा सकते हैं, होटल बुकिंग कर सकते हैं, जो कैब है उसकी बुकिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो इंटरनेट है इसके माध्यम से आपकी लाइफ बहुत ज़्यादा ईजी हुई है। और डीमेरिट्स तो आप सभी को बहुत ही अच्छे से पता होंगी कि इनकी डीमेरिट्स भी होती हैं कि आपकी आंखें ख़राब हो जाती हैं सबसे पहले तो, ठीक है। जितना ज़्यादा आप इसमें इन्वॉल्व रहेंगे फ़ोन में, लैपटॉप में, तो आपकी आंखों पर असर होता है। तो इसको देखिए, लेकिन लिमिटेड देखिए, जो आप जब आपको ज़रूरत है तभी देखिए। और आपने देखा होगा कि जो आज की आपराधिक घटनाएं होती हैं वो भी इंटरनेट के माध्यम से ईज़िली हो जाती हैं। एक दूसरे से कनेक्ट कर लेते हैं कि बैठे तो आप कहीं और हो, किसी और देश में हो, और अब यहाँ के देशों के जो बच्चे हैं उनको, उनका जो माइंड वॉश है उसको करके, ब्रेन वॉश करके आप उनको अपने संगठन में शामिल कर लेते हैं। तो इस तरह की जो घटनाएं होती हैं वो भी इंटरनेट के माध्यम से ईजिली हो जाती हैं। तो मेरिट्स के साथ साथ हर एक चीज़ की डिमेरिट्स भी होती हैं। तो किसी भी चीज़ का यूज़ करने से पहले उसकी डीमेरिट्स को देखिए कि आपको क्या-क्या नुकसान हो रहा है, उसके बाद ही उस चीज़ को करिए। किसी भी चीज़ की जो अति होती है वो अच्छी नहीं होती है, मेन यही पॉइंट है इस बात का। तो वीडियो कैसी लगी आपको उसको बताइएगा ज़रूर, और जो अगर किसी ने भी पिछली क्लासेस नहीं देखी है उनको देखना ज़रूर, ओके। पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करा दी जाएगी, प्लीज़ ओनली सिर्फ पीडीएफ पर बेस्ड मत रहिए, क्लासेस को देखिए भी, ओके। कोई भी डाउट या सजेशन है उसको भी बताइएगा। चैनल को शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करिए जिससे जो और भी बच्चे हैं उनको भी जो हेल्प है वो मिल सके। Thank you so much for watching.